सूबे के मुख्यमंत्री अशोग गैलोथ को एक बार फिर UPA चेयर परसन सोनिया गांधी ने बड़ी जिम्मेदारी दी है गैलोथ ने गुरुवार को सोनिया गांधी से दिल्ली में मुलाकात की सोनिया गांधी ने एक बार फिर अशोग गैलोथ पर भरोसा जताया है उन्हें UPA के गटबंदन वाले दलों के नेताओं से मुलाकात और तालमेल करने की जिम्मेदारी सोपी गई है आपको बता दे कि सोनिया गांधी ने इन दलों से गटबंदन करने और एक जुट करने की रणनीती बनाने की जिम्मेदारी दी गई है इससे गैलोत का राश्ट्रे इस्तर पर एक बार फिर कद बढ़ गया है सोनिया गांदी ने दिल्ली में 23 मई को ही दिल्ली में गैर एंडिये दलों की बैठक बुलाई है माना जा रहा है कि कॉंग्रेस पार्टी को लग रहा है कि देश में एंडिये को स्वष्ट भहूमत नहीं मिल रहा है उसे देखते विए कॉंग्रेस पार्टी गेर एंडिये दलों से मिलकर सरकार बनाने की कड़ी में आगे बढ़ रही है गैलोट के साथ कॉंग्रेस के चार बड़े नेताओं को भी ये जिम्मेदारी सौपी गई है कॉंग्रेस नेता गुलाम नभी, आजाद, पीछी दंबरम, एहमत पटेल भी गैलोट के साथ यूपिये नेताओं से वारता कर दिल्ली में सरकार बनाने का प्रियास करेंगे सूत्रों के मताबिक जिस सरीके से गटबंधन को एकजुट करने में अशोग गैलोट को महारत हासिल है एक OBC के बड़े नेता माने जाते है, एक बड़ा चेहरा माना जाता है OBC को यही वज़ा है कि यूपिये चेहर परसन ने अशोग गैलोट को आज अपने आवास पर बुलाया और उनको तमाम जो गटबंधन के जो नेता हैं उनसे मुलाकात करके एक जुट करने की जिम्मेदारी दी है सूत्रों के मुताबिक कल शाम को मुखेमंदरी अशोग गैलोट और पी चितंबरम की मुलाकात हुई सोनिया गांदी से और अब जो है उनको तमाम बड़े विपक्षी नेताओं से मुलाकात करने के लिए कहा गया है और जिस सरीके से नतीजे आ रहे हैं सात्वे चरण यानि अन्तिम चरण की नतीजों से पहले उनको ये काम सौपा गया है और तमाम नेताओं से एक एक करके वो मुलाकात करेंगी उनको जो है कॉंग्रेस के साथ समर्दन हासिल करने के लिए उनको जो है यूपी एक खेमे में शामल करने के लिए गटबंदन के तमाम नेताओं को एक जुट करने के लिए उनसे मुलाकात होगी उनसे बात चीत करेंगे तो फिलाल देखने वाली बात यह है कि कितने जो गटक दल है वो कॉंग्रेस के साथ जो है आपाते हैं लोग समच नहों के परिणामों के से पहले ही यह मशकत जो है कॉंग्रेस के लिहाज से बहुत एहम मानी जा रहे है कैमर पॉसर नलिल कपूर के साथ प्रीद किरन सिंग एवन टीवी दिल्वी तो बड़ी एहम जिम्मेदारी मुख्यमत्य अशोग गैलोत को दी गई है और इस कबर पर बड़ी जानकारी के लिए हमारे साथ मोजूद है राजनितिक विश्टलेसक अनिल लोडा जी जी सर बड़ा घटना करम है मुख्यमत्य अशोग गैलोत को एक एहम जिम्मेदारी दी गई है क्या कुछ कहेंगे आप लगता है तकनी की खामी के चलते संपर्क तूट गया है फिर से उनसे संपर्क करने का प्रियास करेंगे तो आपको बता दें कि मुख्यमत्य अशोग गैलोत को एक एहम जिम्मेदारी दी गई है गैर एंडिये दलों से गटबंदन की जोड़ तोड़ शुरू करने के लिए मुख्यमत्य अशोग गैलोत को कहा गया है साथी तीन अन्यत दिगज नेताओं को भी ये जिम्मेदारी दी गई है गुलाम नभी आजाद पीची दमबरम के साथ ही मुख्यमत्य अशोग गैलोत उन तमाम दलों से गटबंदन की गुणजा इस पर चर्चा करेंगे जो की एंडिये में शामिल नहीं होंगे आपको बता दें मुख्यमत्य अशोग गैलोत को बड़ी जिम्मेदारी दी गई है आज मुख्यमत्य अशोग गैलोत ने सोनिया गांदी से मुलाकात की दिल्ली में बड़ी एहम जिम्मेदारी मुख्यमत्य अशोग गैलोत को दी गई है और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ राजनेतिक विश्लेशक अनिलोडा जी जोड़ चुके हैं क्या कुछ कहेंगे बड़ी एहम जिम्मेदारी मुख्यमंत्री अशोक गैलोत को दी गई है बातेल, लुवलांदर अशोक जरॉप और पीची दम्रम है तो इसक जब पर्टी उपस्टी पार्टीयों को जोड़ना होगा और सौथ की पार्टीयों को जोड़ने के लिहां से उंको साथ जखा गया है क्योंकि इस भाष्षा बोंच के लोकल प्रोलिक्स में क्या गई कहा है लेकिन ये जो तीन लोग है बाकी ये लाइक माइंड़ लोग है एक साथ चलने वारी एक टीम है आपको याद होगा एमद पतिल कर आई साचनाव था पिसकर आशो गरोत में वहाँ पर जारूपन दिखाया था जे बिलकुल और गुजरात में गुजरात से पहले चंजाब में और उसके बात करना तक मैं सभी जहें हो तुमें राजनित्री के अपने सूजबूज दख्ष्टा और जो कोशल पर जो कोशल पर जिए पूरे देश के लोग पूरे देश की पार्टियां उनकी नेता इंपर रिश्वास करते हैं उनके साथ नेत्री अच्छाब ज़रूरी कि अग्वास का यहां वी ना आगरे यहां पर बना पूरवागरे लोगों से बात की जाए पार्टियों दोड़ा जाए और किसी पर्ष्ट को उपर उपर कर बड़ा जाये विश्चे के सभी देशना के बना जाये उस इस अिशा में गैलोड को मैं पर्वी तो समझता हूं क बाठीच कवारे कि पास कोशल भी है। लोगों को समझने की उमा चमटा है। सबस्रेंजाने की समटा है। और से स्फसे बाद ही, कि της वश्वारे क्यों long time को बरोसा है। तो वो बिहार में, UP म मत्या बंडर जी से बात की जाया, तो वूंस्तिな फिर यूद कॉम्जर के जमाने में तू आश चुबरोग। क्यादिजरा कॉमजरा के सब्सक्ना वैं है। इनौ को उतकर जात्रक्राइब को समझने में उनको उन्कारप में उननी प्रीद करinos. इस दूछ को तो गुदाम नभी आजार और एमत पतेल हैं वो भी पुराने कॉंग्रेस ही हैं तो उन सब के साथ मिल्की गेरोग के जाइट कौंपा गया है और उम्मित करने चाहिए कि गेरोग लेकि आज तो उस नहीं कह सकते 23 तारीक को क्या निकलेगा मशीना से लेकिन जो भी निकलेगा करनल अगर उसन जो पमएंट सेनावल काइट हैं तो इसमें फिर निकलेयत सब सेवार का निकलेगा लिए जवार क까지 कॉछांगे का दूर्शे युडरीन उससे जिए कोंगेशिक सर्केशफे सबही तो ऐसा माना जाना ठीक गेरोगों की इसमें तर्मुग भूमिता होगी और गेरोगों भूमिता निवाएंगे और उटा योगदान होगा इस इशा में आगे बनाने के लागे दिखो एक सवाल आप से करना चाहेंगे सर, साथवा चरण का मदान अभी बाकी है और यूपिये ने तयारी कर दी है, कौंग्रेस ने तयारी कर दी है, यूपिये की सरकार बनाने की और इसी क्रम में जिद्मेदारी दी गई है, तो यह क्या सामान्य प्रक्रिया है या कहीं एक आहट म प्लट होने वाला है इस आहट को देखते हुए यह तैयारी की गई है देखिए कोई पार्टी राज्यती में चुनाव में उतरती है तो उमीद के साथ उतरती है जी और मददान क्या हुआ है कैसा हुआ है कितना हुआ है जो शोर चरबा सपे के ऊपर दिखता है कि हावास्तों में सप्रब्र भी वही बात है या सप्रब्र कुछ और बात है जी अभी यह सब खुष्छे के जर्ब में हैं जी लेकिन ऐसा नहीं हो की देर होजाए आप तो तो कमेटी बनाते रहाँ आप तो निता सुनते रहाँ बात करते रहाँ सामने nya माला चॉपकी बहुत चालाक है स कि आप अगर उसी का इंजार करो कि नतीजा क्या आता है फिर सोचो तो बहुत देर हो जाए इसलिए जैसे पहले करनाटक में इन्होंने टै कर लिया नतीजा आने से पहले एक दिन पहले अशुक गुरग में मिलकर के सरकार इंकी बनेगी हम साथ देंगे ऐसे ही चाहते हैं कि लिए पहले सी कमिट्मेंट हो जाए और जैसे प्री पोल कमिट्मेंट वरेंढ होे हम लेकिन प्ली डिगालेशन अब दिया ही प्राजिस्ट यह सर्ताइ होगी चिसर्त को पूस-पास की तैयार करके रख़ता अर्गला से और यह दर्श्थे को बताता है कि पढ़ना वाना तरी तारी को इशान को विपक्षी दलों की बैतक उलागी सोनिया गांदी ने तो सोनिया गांदी अब ऐसी कोई रन्मितिक चूक नहीं करना चाहती कि समय पर कदम नहीं उठाने की वएसे हाथ से बाजी निकल जाए इसलिए वो समय नहीं देना चाहती वो जानती है कि राजपती के पाले में जब गैन दगर ख़िली गई तो क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है इसका नुमान मूँ लगा रहे हैं सब लोग और इसी ना से ये पैहरिया की जारी है कि कि किसी भी रन्मितिक चूक की वेसे आई वी बाजी हाथ से ना निकल जाए जी चलिए तमा कि में अन्य दलों का सैयों किस प्रकार सी लिए आ जा सकता है इसलिए हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है उस कमेटी में मुक्यमंति अशोग गैलोत को भी शामिल किया गया है चार बड़े नेताओं इस ऐसी में शामिल गया गया है पीच इदंबरम एहमद पटेल गुलाम नभी आजाद और मुक्यमंती अशोग गैलोग।